नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे मैं हूँ अनीता और आज मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि आप अगर इस चीज़ से परिशान है कि आपकी सास आप में और आपके पती में जगड़ा लगवाती है तो आपको क्या करना तो सबसे पहली बात अगर आपकी सास आप में और आपके पती में जगड़ा लगवारी है तो कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच प्यार की कमी है भरोसे की कमी है और आपके जो हस्बेंट है उनको आप से ज़्यादा विश्वास अपनी माँ पे है तभी तो उनको इतना लेकि तरीके बताने वाली हूं कुछ उपाय बताने वाली हूं जिससे आपकी प्रोब्लम सॉल्व हो जाएगी इस बात को लेकि बहुत ज्यादा परिशान होने की भी ज़रूरत नहीं है और इतना हलके में लेने की भी जरूरत नहीं तो आप और आपके पती के जो में रखें तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी तो मैं आपको बताती हूं कि आप लोग कैसे अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं आपकी जो सास हैं सबसे पहला काम आपको करना है आपको अपनी सास के उपर ही अपना विश्वास जमाना है हां अब आप परण है कि वो इतना अधिकार रखती है कि आप दोनों के भी जगड़ा लगवा पा रही है और गलत फैमिया पैदा कर पा रही है और दूसरी बात आपकी सास आपको पसंद नहीं कर रही है कहीं ना कहीं ये एक वज़ा भी है कि आपकी सास आपको पसंद नहीं कर रही है इसल सबसे पहला काम आपको अपनी सास के साथ ही लगाव बढ़ाना है प्यार बढ़ाना है अपना विश्वास जताना है कि उनको ऐसा फील ना हो कि उनका बेटा उनके हां से निकलने वाला है बल्कि उनको ऐसा फील होना चाहिए कि जो मेरी बहु है वो भी मेरे बेटे के साथ मेरा खयाल रखने के लिए आई है उनको यह चीज़ का डर है मन में वो निकल जाना चाहिए कि ऐसा ना हो कि मेरा बेटा इसकी तरफ हो जाए मुझसे दूर हो जाए तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी अब अपनी सास के उपर विश्वास जमाने के लिए आप क्या क्या कर सकती हैं आपको अपनी सास के साथ बैठ कर खाना खाना चाहिए इससे आप थोड़ा सा उनके साथ समय बिता सेरियल वगईर है upon you and get 004 Sun Playstrange वाली है अबने वाली है क्या पहनेंगी यह अपना कोई आप साड़ी हो वो चीज उनको अरेंज करवाईए तो ये छोटी-छोटी चीज है अगर आपने की और उनके उपा थोड़ा ध्यान दिया तो उनको ऐसा फीलोगा कि मेरी बहू भी मेरी केर करती है ये मेरे बेटो को मुझसे दूर नहीं करेगी बलकि इसके आने से तो मेरा बोज और कम हो गया है तो धीरे-धीरे वो इस चीज को लेकर टेंशन फ्री हो जाएंगी कि जो मेरी बहू है वो मेरे बेटे पे कबजा जमाने नहीं आई है बलकि वो उसके साथ मेरा खयाल रख रही है और इसके बाद जब आपने अपनी सास पर अगर ऐसा लगाओ बना लिया उनके सास विस्वास जता लिया तो अपने आप ही आप देखेंगी जो आपके हस्बेंड है वो आपको पहले से ज़दा रिस्पेक्ट देने लग जाएंगी और आपके उपर भरोसा करने लग जाएंगे विस्वास करने लग जाएंगे उनको दिखेगा कि ये मेरी मा से मेरी फैमिली वालों से बहुत प्यार करती है उमीद करती हूं कि आपको इस वीडियो में जो मैंने बाते बताई हैं वो समझ में आई होंगी, और इस बातों को ध्यान में रखते वए, आपकी ये प्रॉबलम सौल्व हो जाएगी, अगर आपके जो पती हैं, वो अपनी मा की बात मानके आपको प्यार भी कर सकते हैं, इसलिए आप थोड़ा सा उनकी माँ पे ध्यान दीजिए उनके साथ अपना लगाओ बढ़ाईए और अपनी प्रॉब्लम को खत्म करिए तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में